जो मुद्दा आज हम कवर करना चाहते हैं, जो हम लोगों का श्रमिक न्याय की जो पांच वायदे आए हैं, उसके पीछे का सही में बैकग्राउंड या संदर्भ क्या है, वो महत्वपूर्ण है थोड़ा सा, जिसके बारे में बात करनी। और 10 साल नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने अगर कहीं सबसे कम उसके सरकार का प्रभाव रहा है, बल्कि उल्टा प्रभाव रहा है, ऐसा प्रभाव रहा है जिसने लोगों की हालत और बिगाड़ी है, तो वो वहाँ रहा है जहाँ हमारे खेतीहर मजदूर मजदूर और श्रमिक काम करते रहे हैं इस देश में। मैं दो चार आंकड़े जरूर आपके सामने रखूंगा जो प्रमुखता से ये जो स्थिति बनती चली गई है पिछले दस साल में, इसको आपके सामने उजागर करेंगे। कई वर्षों से, बल्कि पचास साठ साल से, विशेषकर उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से, जो एक बड़ी चीज़ हमारी अर्थव्यवस्था में होती थी वो ये थी कि धीरे धीरे उद्योगों में और सर्विस क्षेत्र में एम्प्लॉयमेंट या रोजगार बढ़ता चला जाता था, जीडीपी बढ़ता चला जाता था। और जो किसी भी एक विकसित देश की निशानी होती है कि कृषि पर रोजगार की निर्भरता, आदमी कितना काम करते हैं उनका संख्या लगातार कम होती चली जाती है। और 2004 और 14 के बीच में जो एक नई बात हुई वो ये हुई कि प्रतिशत के रूप में कितने लोग कृषि में काम करते हैं ये तो लगातार कम हो रहा था। पहली बार मुख्य उसके, जिसको एब्सोल्यूट नंबर कहते हैं, या उसकी संख्या भी इस देश में कम हुई। और ये इस बात की निशानी थी कि जो स्ट्रक्चरल चेंज कहा जाता है कि मूलभूत परिवर्तन जो हमारी अर्थव्यवस्था में होगा, उसकी एक ही बहुत बड़ी निशानी थी। उसके साथ क्या हमारी विकास की दर रही, वो सब तमाम आंकड़े तो उस बात का समर्थन करते ही करते हैं। और ये ट्रेंड आप समझ लीजिए करीबन 2015-16 तक चला। उसके बाद से जो एक चीज ऐसी हुई है जो शायद किसी और दुनिया की अर्थव्यवस्था में आज तक नहीं देखी गई है, और वो जितने भी दावे हमारी सरकार और उसकी अर्थव्यवस्था के और उसका अर्थनीति के विशेषज्ञ करते हैं, उनकी तमाम दलीलों के बिल्कुल विपरीत पड़ती है। 2016-17 के बाद से जहां करीबन इकतालीस बयालीस परसेंट के करीब केवल लोग कृषि पर निर्भर निर्भर थे, अभी जो 2022-23 में पीएलएफएस का आंकड़ा निकला है, और ये वो आंकड़ा है जो सरकार खुद प्रकाशित करती है। दो बड़े आंकड़े निकलते हैं रोजगार और बेरोजगारी के, एक सीएमआई का और एक पीएलएफएस का जो राष्ट्रीय सर्वेक्षण संस्था करती है। और सरकार बार बार कहती है कि सीएमआई के आंकड़ों को हम लोग ही मानते हैं। वो दूसरी बात है कि वो दुनिया में एक प्रतिष्ठित संस्था है, लेकिन चलिए हम पीएलएफएस के आंकड़े ही आपके सामने रखेंगे। ये जो सात आठ साल का समय रहा है, इसमें 2018-19 तक पहली बार तीन करोड़ के करीब ज्यादा लोग कृषि में गए। और उसके बाद आज के आंकड़े में अगर आप देखें 2014-15 के बाद करीबन छह से साढ़े छह करोड़ लोग और जगहों से रोजगार छोड़कर कृषि में चले गए हैं। ये पहली बार हुआ है हिंदुस्तान के इतिहास में और विकसित देशों के आर्थिक इतिहास में शायद, अगर हम पिछले 100-200 सालों का ये नंबर पता कर लें, और अगर मैं गलत हूं तो कोई व्यक्ति मुझे बताए। और ये दो बात विशेषतः दर्शाता है।
एक तो यह है कि तमाम, अगर आप देखिए पिछले आठ नौ साल में कौन सी वो दो या तीन बड़ी नीति की बातें थी जिनकी प्रधानमंत्री कहा करते थे। उन्होंने कहा हम मेक इन इंडिया प्रमोट कर रहे हैं और मेक इन इंडिया के पीछे देश को सशक्त करना है, हमारी उत्पादन क्षमता को सशक्त करना है, लेकिन उसके साथ साथ लोगों को अच्छा रोजगार देना है। और मेक इन इंडिया का रोजगार आता है उद्योग से, मेक इन इंडिया का रोजगार आता है सर्विसेज से। ये उसके बिल्कुल विपरीत हुआ कि आप मेक इन इंडिया का एक तरफ नारा देते हैं और आपके का-, कार्मिक लोग जो हैं जिनके लिए सही में कोई भी काम किया जाता है वो छोड़ छोड़कर वापस कृषि में जाते हैं। और कृषि ने भी पिछले सात आठ सालों में कोई इतना अभूतपूर्व विकास नहीं दिखाया है कि इतना आकर्षण हो वहां के लोग चले जाएं। और कृषि की क्या हालत है ये तो आप सब जानेंगे। जब हरियाणा, पंजाब और उत्तर, उत्तर और पश्चिमी उत्तर प्रदेश का विकसित किसान सड़क पर हाय हाय कर रहा है, तो छोटा किसान एक एकड़ का, डेढ़ एकड़ का, दो एकड़ का, जिसको हम सीमांत या छोटा किसान कहते हैं, उसकी क्या हालत होगी वो आप खुद अपने ऊपर समझ सकते हैं। जहां बयालीस परसेंट के करीब था वो छियालीस अड़तालीस परसेंट पहुंचा। जहां हमारे तीस या पैंतीस करोड़ आदमी काम किया करते थे, आप समझ लीजिए उत्पादकता उतनी ही, आमदनी उतनी ही, विकास उतना ही, और छह सात करोड़ नए लोग आ गए उतनी ही आमदनी में घर चलाने के लिए, पैसा कमाने के लिए, तो क्या बद से बदतर हालत हुई होगी उस पूरे क्षेत्र की, वो आप अपने आप समझ सकते हैं। और इसी से और जब पांच छह करोड़ आदमी शहर से हटकर वापस कृषि क्षेत्र में जाता है, तो सामान्यतः वहां जो खेतीहर मजदूर था, जिसके पास आधा एक एकड़ था, जो थोड़ी अपनी खेती कर लेता था, बाकी मजदूरी करता है या पूरी तरह मजदूरी करता था, उस पर भी भार पड़ा होगा। और उसका आप सब जानते हैं कि जब ज्यादा लेबर किसी जगह चला जाता है, लेबर की जरूरत से ज्यादा अगर सप्लाई हो जाती है, तो पहला उसका असर होता है आमदनियों पर, कितना उसको रोजगार मिलेगा डेली का। और इसीलिए अगर आप देखिएगा, जो एक सबसे बड़ी उपलब्धि थी मनमोहन सिंह जी सरकार में, कि जो रियल वेजेस कहे जाते, सही में जो प्रतिदिन की आमदनी हुआ करती थी, रियल वेजेस जो कहे जाते थे, वो करीबन साढ़े चार, साढ़े चार परसेंट की गत की दर से पूरे दस साल बढ़े, और खासकर आखिरी के यूपीए टू में तो छह, साढ़े छह प्रतिशत हर साल की रेट से वो बढ़े। और ये रेट मोदी सरकार के आठ ही नौ साल में गिरकर दशमलव आठ रह गया, यानी समझ लीजिए बिल्कुल ही नगण्य सा। और मैं एक नंबर आपके सामने जरूर बताना चाहता हूं जो और अच्छी तरीके से इस आंकड़ों को आपके सामने रखेगा। उन्नीस सौ सत्रह में जब ये दर बिल्कुल नीचे आकर उसके बाद एक तरीके से जीरो की तरफ पहुंचा, तो ये माना जाता था कि हमारे रियल वेजेस जो है कृषि में वो उन्नीस हजार चार सौ पचास रुपया महीना है। और आज इतने सालों की विकसित भारत, आत्मनिर्भर विकसित भारत की दरों के बाद वो पहुंच गया है केवल दो हजार बीस हजार उनतालीस तक।
यानी आठ या नौ साल में मुश्किल से शायद आधा एक परसेंट ओवरऑल बढ़ा है। और अगर आप सीधे सीधे इसको उस बात से लें, आधा एक परसेंट ओवरऑल बढ़ा है। और अगर आप सीधे सीधे इसको उस बात से लें कि एग्रीकल्चर में डिस्ट्रेस, एग्रीकल्चर में आप समझ लीजिए समस्याओं के बावजूद जब छह साढ़े छह करोड़ इंसान और वहाँ बढ़कर जाता है तो यही होगा। जहाँ एक मजदूर को काम नहीं मिल रहा था, अगर वही काम तीन तीन मजदूर, चार चार मजदूर मांगेंगे तो फिर कीमत अगर सौ रुपए में लेबर मिलता था वो अस्सी रुपए पर आ जाएगा, साठ रुपए में आ जाएगा। और जिस आदमी को मुश्किल से सौ दिन का, अस्सी दिन का, सत्तर दिन का काम मिलता था वो शायद तीस दिन या चालीस दिन पर आ जाएगा। ये तो ये दो बड़ी महत्वपूर्ण बातें मैं चाहता था आपके सामने इनका उल्लेख करूँ। और, और तीसरी चीज, आपने एक और चीज देखी होगी कि अभी सरकार ढिंडोरा पीट रही है कि साहब जो हमारे यहाँ बेरोजगारी का दर है वो बहुत कम हुआ है। उन्होंने ये माना था कि आज से तीन चार साल पहले बेरोजगारी का दर अपनी ऐतिहासिक दर पर आठ दस प्रतिशत के करीब पहुँच गया था, दस ग्यारह प्रतिशत के करीब। उसको सरकार ने भी माना और अभी वो आंकड़ा दिखा रहे हैं पांच या पांच दशमलव दो प्रतिशत का, और वो कह रहे हैं कि बहुत अच्छा हम लोगों ने प्रगति की है। लेकिन एक आंकड़ा वो उसमें आपको बताना भूल गए कि जो सबसे ज्यादा इसमें रोजगारी बढ़ी है वो एक ऐसा नंबर है, और मैं चाहूँगा कि अगर आप लोग सब सरकार की इस विकास दर पर विश्वास करते हैं और इस बेरोजगारी के आंकड़े पर विश्वास करते हैं तो आप भी सब इसी कैटेगरी में अगली नौकरी करिएगा। उसे अनपेड फैमिली लेबर कहते हैं, मतलब बिना पैसे के अपने परिवार में काम में जुट जाना। यानी अगर आप यहाँ शाम को काम छोड़ के घर जाएँ और अपनी अम्मा के लिए कुछ बर्तन का काम कर लें या अपने खेत में हल्का सा जो वो खेत जोत लें, तो वो उसको रोजगार की मानक मानी जाती है। दुनिया में हिंदुस्तान केवल एक देश है, करीबन 40-42 देश ऐसे हैं जिनमें रोजगारी और बेरोजगारी के आंकड़े इकट्ठा किए जाते हैं। हिंदुस्तान ही एक ऐसा देश है जिसमें अनपेड फैमिली वर्कर को एम्प्लॉयड माना जाता है, और वो नंबर पिछले छह से सात साल में, आपको मैं इसके आंकड़े बताता हूं किस तरीके की प्रगति हुई थी। जब 2004 में मनमोहन सिंह जी की सरकार आई थी तो करीबन 10 करोड़ लोगों को गिनती से माना जाता था कि अनपेड फैमिली लेबर है। जब मनमोहन सिंह जी की सरकार 2013-14 में हटी तो 12-13 का आखिरी आंकड़ा है 2012 का, ये करीबन सात करोड़ के करीब पहुँच गया था, बहत्तर मिलियन के करीब। और ये 2017 तक ये पहुँच गया था और भी कम, करीबन बावन तिरपन मिलियन के करीब, यानी समझ लीजिए सवा पांच करोड़ के करीब। आज ये आंकड़ा साढ़े नौ करोड़ पर है और ये वही चार साढ़े चार करोड़ लोग हैं जो दर दर भटकते हैं, जिनको कोई काम नहीं मिलता है और केवल अपने घर में जो व्यवसाय चल रहा है, अगर पिताजी की दुकान है या उनका हल उन, उनकी खेती है उसमें थोड़ा सा हाथ बटा लिया या अम्मा की मदद कर दी या टायर पंचर की दुकान में आपने हाथ जोड़ लिया जिसमें आपको पेमेंट कोई नहीं मिलती है, उस आंकड़े से सरकार ने अपने बेरोजगारी के आंकड़ों को बढ़ाया है। ये तीन मुख्य आंकड़े मैं इसलिए देना चाहता था कि जो बद से बदतर हालत आज हमारे खेतीहर मजदूर की, मजदूर की, किसानी करने वाले व्यक्ति की, इंडस्ट्रियल लेबर की है, वो इस बात को दिखाता है कि कितनी बुरी तरीके से हमारी अर्थव्यवस्था की नियोजन इस सरकार ने पिछले कुछ समय में किया है।
साथ साथ अगर आप केवल सामान्य कीमतों की बात कर लें, इन्फ्लेशन की बात कर लें, तो और आंकड़े कर कर अपना ये वक्तव्य खत्म करूंगा और फिर अपनी जिन किन कारणों से और इसी से जुड़ी हुई तर्कों से किस तरीके से श्रमिक न्याय के जो हमारे वायदे आए हैं वो क्यों आए हैं, कैसे आए हैं और हमारे हिसाब से उनका और आने वाली दो साल भर दो या तीन महीने के बाद जब इंडिया अलायंस की सरकार आएगी तो किस तरीके से हम अपनी नीतियों में इन इन विषयों को, इन समस्याओं को अपने सामने रखेंगे, उसका मैं दो एक मिनट आपके सामने समय लेना चाहता हूं। मैंने आपको ये तो बात बता ही दी, लेकिन उसके साथ साथ दो एक और चीजें जो हमारी इंडस्ट्रियल लेबर में हुई, वो एक तो जो क्योंकि वो हमारे वायदे में आता है कि बहुत ही खतरनाक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट लेबर की स्थिति बढ़ी है। 2011-12 में जब एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्री आया था तो उसमें एक आंकड़ा आया था जो, और वो आंकड़ा मैं इसलिए बताना चाहता हूं कि वो आंकड़ा चौंकाने वाला है, केवल 28% फैक्ट्रियां इस देश में थी जो कॉन्ट्रैक्ट लेबर लिया करती थी। 72% मतलब फैक्ट्रियां ऐसी थी जो पूरा सिर्फ परमानेंट एम्प्लॉयमेंट देती थी, सिर्फ 28% ऐसी थी जो कॉन्ट्रैक्ट लेबर को या दिहाड़ी वाले लेबर को एम्प्लॉय किया करती थी। पिछले साल जो एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्री का डेटा आया है वो 28% बढ़ के आज 98% पर आ गया है। यानी समझ लीजिए जितनी फैक्ट्रियां हमारे यहाँ हैं आप केवल दिहाड़ी पर मजदूर रखती हैं, और आप समझ सकते हैं कि दिहाड़ी पर जो मजदूर रखता है उसकी क्या हालत होगी। और समझ लीजिए अगर 7-8 साल में यह हाल हो गया है तो और 10-15 साल में जो कुछ पुराने कॉन्ट्रैक्ट के कारण जो थोड़े बहुत मजदूर बचे होंगे, जो परमानेंट एम्प्लॉयमेंट में हैं, जिनके कुछ अधिकार हैं, जो कम से कम यूनियनाइज कर सकते हैं, अगर उन पर कुछ प्रताड़ना हो या उनको कोई दिक्कत हो तो थोड़ा मोटा स्ट्राइक कर सकते हैं, जिनको पी पी एफ मिलेगा, जिनको ई पी एफ मिलेगा, जिनको थोड़ी बहुत और सरकारी सुविधाएं मिलेंगी, वो भी एक एक करके धीरे धीरे जो अभी प्रभाव चल रहा है सबके सब कॉन्ट्रैक्ट लेबर पर चले जाएंगे। तो ये एक और बहुत खतरनाक स्थिति है, और इस कारण से हमारी पार्टी ने समझा कि श्रमिक न्याय के ऊपर जो 3 या 4 महत्वपूर्ण बातें उस पर हम बात करें। अर्थव्यवस्था में बहुत विस्तार से चिदम्बरम साहब ने दो एक बार कहा भी है कि किस तरीके से हम रुख अपनी पूरी सरकार की नीतियों का मोड़ के आज एमएसएमई या छोटी उद्योगों की तरफ ज्यादा पैसा लगाने की कोशिश करेंगे। ये माना जाता है कि 10 से 10.5 करोड़ के करीब लोग आज भी एमएसएमई में हैं। और जहां तक इंडस्ट्री में एम्प्लॉयमेंट की बात है, एक और आंकड़ा मैं आपको बताता हूं जो आपको दिखाएगा कि किस तरीके से उद्योग के क्षेत्र में इन्होंने कम से कम रोजगार में प्रगति की है। जब 2014-15 में मनमोहन सिंह जी की सरकार हारी थी तो ये अमूमन अंदाजा लगाया जाता था कि करीबन 6 करोड़ के लोग के करीब मैन्युफैक्चरिंग में एम्प्लॉयमेंट में है। 6 करोड़ का आंकड़ा था। आज वो आंकड़ा है 6 करोड़ 30 लाख।
यानी आत्मनिर्भर भारत होने के बावजूद, मेक इन इंडिया होने के बावजूद, स्किल इंडिया होने के बावजूद हर वर्ष केवल दो से तीन लाख लोगों को मैन्युफैक्चरिंग में नौकरी मिल रही है, जबकि यह माना जाता है कि 70 से 75 से 80 लाख नई नौकरियों का हर वर्ष आवश्यकता है। और इसका उस कारण से भी दिक्कत हो रही है क्योंकि जब हमारी सरकार थी आठ दस साल, तो 75 लाख के करीब एवरेज पर एनम हम लोग नई नए रोजगार का सृजन करते थे, जो घटकर मनमोहन जी की सरकार में केवल 29 लाख प्रतिवर्ष रह गया है। इसीलिए जो चार या पांच हमारी प्रोमिसेज आए हैं, वो एक तो मैं बता रहा हूं कि अर्थव्यवस्था में किस तरीके से छोटे उद्योगों पर ज्यादा पैसा खर्च करके कोशिश की जाएगी कि वहां दोबारा से जो रोजगार सृजन खासकर गैर किसी कृषि क्षेत्र में या नॉन फार्म सेक्टर में हो रहा था उसको प्रोत्साहन मिले। और जो चार ऐसे हम लोगों ने स्कीम इसमें अनाउंस किए हैं वो मदद करेंगे कि जहां जहां इन स्कीमों के कारण लोगों की जिंदगी पे कुठाराघात हुआ है उन्हें मदद मिले। एक होगा स्वास्थ्य अधिकार का, हमारी सरकार एक राइट टू हेल्थ लाएगी जो यूनिवर्सल हेल्थ केयर देगी, जिसमें free essential diagnostics, medicine, treatment, surgery और रिहैबिलिटेटिव और पेलिएटिव केयर होगी। इसमें कुछ इसका थोड़ा सा हल्का आप लोगों ने दर्शन देखा होगा कि राजस्थान में हम लोगों की स्थानीय सरकार ने किस तरीके से एक नई हेल्थ स्कीम को जगह दी और जब वो जमीन पर उतरी तो शायद ही कोई व्यक्ति है राजस्थान का जो आज भी, भले ही सरकार हमारी वहां चली गई हो, लेकिन इस स्कीम की सराहना नहीं करता है, बल्कि कुछ भारतीय जनता पार्टी के मंत्री लोग भी, सरकार नई नए मंत्री जो आए थे उन्होंने जब शपथ ली तो उन्होंने और सब चीजें जो भी कही होंगी ये कहा कि वो एक अद्भुत स्कीम थी गहलोत साहब की, और उस स्कीम से और कांग्रेस का जो राइट्स बेस्ड इनिशिएटिव रहा है उससे प्रोत्साहन लेकर ये प्रॉमिस हम लोगों ने दी है। दूसरा जो शहरी रोजगार गारंटी है, ये देखा गया कि इन सब मुसीबतों के बावजूद, खासकर कोविड के समय जब दुनिया में न केवल एक बीमारी की महामारी थी लेकिन आर्थिक महामारी लोगों में पड़ी थी, एक ही स्कीम थी जो एक बुलंद इमारत की तरह इस देश की व्यवस्था को संभाले हुए थी, वो नरेगा स्कीम थी। भले हमारे प्रधानमंत्री जी कुछ भी उस पर चाहे राजनीति कर लें, उनको भी आखिरकार उसी के सामने नतमस्तक होकर उसी का सहारा लेना पड़ा और उसी का सहारा लेके ये देश बचा। तो हमारा ये होगा कि हम उसी तरीके से शहरों में भी जिस तरीके से उसकी आवश्यकता बनेगी और उसका रूप बनेगा, उसी तरीके की एक गारंटी स्कीम हम शहरों में भी लाएं। तीसरा होगा सामाजिक सुरक्षा, खासकर उन सारे असंगठित क्षेत्र के कार्यकर्ताओं के लिए, जिसमें हम लोग जो एक नई बात कही जाती है गिग वर्कर्स की, उनको भी जोड़ेंगे और इनके लिए लाइफ इंश्योरेंस और एक्सीडेंट इंश्योरेंस की नई स्कीम लाएंगे। फिर सुरक्षित रोजगार के लिए हमने देखा है कि पिछले चार पांच साल में विशेषकर कोविड के आने के बाद और कई कोविड के बाद आपने देखा होगा चोर दरवाजे से बहुत सी नई नई इन्होंने स्कीम्स लाके डाली थी, तो उन्होंने पूरा जो लेबर लॉ था उसको लेबर लॉ से हटाकर लेबर कोड्स बना दिया। और लेबर कोड का मेन होता है कि लेबर लॉ एनफोर्सेबल होते हैं, आप उसमें कोर्ट में ले जा सकते हैं, जबकि कोड का कुछ नहीं होता है। कोड तो नॉर्म होता है, आप चाहो तो कह लो, नहीं चाहो तो नहीं कह लो, तो उसका कोई मतलब नहीं होता। तो फिर से उन कानूनों को जिनसे सही में आ, आ, हमारे मजदूरों की अधिकार सुरक्षित होते हैं, वो निकाले ना जाए नौकरियों से, प्रताड़ित ना हो, उनको तनख्वाहें प्रॉपर मिलें, जितनी फैसिलिटीज उनको मिलनी चाहिए वो उनको मिलें, उस तरीके के कानूनों को वापस लाएंगे। और आखिर में श्रम सम्मान में नरेगा में हम ये बात सुनिश्चित करेंगे कि कम से कम चार सौ रुपये प्रतिदिन का एक मिनिमम वेज हम लोग अनाउंस करें, जो नरेगा में पूरे हिंदुस्तान में इंप्लीमेंट होगा। अब आपके साथ कोई सवाल हो तो thank you.
नरेगा में जैसे सौ दिन का गारंटी है, उसको क्या बढ़ाया जाएगा? और शहरी रोजगार जब आप कहते हैं तो उसमें भी क्या सौ दिन या पूरे तीन सौ पैंसठ दिन की कोई गारंटी कांग्रेस पार्टी देगी?
देखिए, सौ दिन मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड में ले जाऊंगा, क्योंकि जब ये नया कानून बना था तो उसकी कमेटी में मैं भी था, और सौ दिन हम लोगों ने ऐसे ही नहीं निकाला था। ये देखा गया था कि तमाम जितने भी स्टडीज हिंदुस्तान में हुई थी उसमें देखा गया था कि वर्तमान स्थिति में जितना रोजगार मजदूरों को, खासकर खेतीहर मजदूरों को मिलता है, उसमें अगर अस्सी से पिचासी के करीब अगर और दिन उनको मिल जाते हैं तो वो एक बेहतर जीवन व्यतीत कर पाएंगे और एक जो माइग्रेशन है वो भी कम होगा। तो इसीलिए फिर अब अस्सी पिचासी एलिगेंट नंबर ही होता, सौ एक एलिगेंट नंबर होता, तो सौ दिन उस समय रखे गए थे। इस बात पर हम लोगों ने उस समय भी कमेटी में कहा था, और आपने देखा होगा हमारे मंत्रियों ने कई बार दस साल में जब भी चर्चा हुई नरेगा पे कहा कि जब ऐसी स्थिति बनेगी कि सौ से ज्यादा दिनों की हमें गारंटी देनी पड़ेगी, हम उस बात के लिए ओपन हैं। बीच में आपने देखा होगा कई राज्यों में भी दो एक बार ऐसा हुआ, कहीं सूखा पड़ा, कहीं बाढ़ आई, कहीं और विपदाएं आई, तो सौ दिनों को बढ़ाया गया। उसी तरीके से ये आइडिया है कि हम शहरों में भी रोजगार गारंटी लाएं। शहरों में देखिए, गांव में मूलभूत संरचनाओं का एक अलग रूप होता है, कॉस्ट का वर्सेस इक्विपमेंट का अलग रेशियो चलता है, वहां खुदाई के जमीन के स्तर के ज्यादा काम होते हैं। शहर में ये हम लोगों ने तय किया है, जो दो एक बातें विशेषता जिसमें हम लोग खास करेंगे, एक तो building public infrastructure, making cities resilient to climate change, और जो सोशल सर्विसेज में गैप मिलते हैं पढ़ाई का या स्वास्थ्य का या सामाजिक सुरक्षा का, उसमें कहाँ कहाँ हम ये जो गारंटी योजना है शहर की, उसमें कहाँ कहाँ से हम उसके प्रावधानों को अप्लाई कर सकें कि वो जो गैप्स हैं सरकारी ज़रूरतों में और हमारे बीच में वो भी पूरा हो। क्योंकि एक मैं और आंकड़ा आप के सामने बताता हूं कि हमारी सरकार बार बार प्रधानमंत्री जी कहते रहते हैं मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम वो, लेकिन हमारी मिनिमम गवर्नमेंट एक्चुअली में ऑलमोस्ट जीरो गवर्नमेंट बन गई है। ये सब कहने के बावजूद कि हम नौकरियां नहीं दे रहे हैं, तीस लाख के करीब लोग बचे हैं, शायद आप लोगों को पता नहीं होगा कि दुनिया के विकसित देशों में अगर आप हर हजार आदमी इंप्लॉयड में कितने सरकार के हैं, वो हमारा सबसे न्यूनतम आंकड़ा है इस दुनिया में, सिर्फ सोलह लोग हर हजार पर।
ब्राजील को अगर आप देख लें तो 110 है, और रूस जिसको माना जाता है पूंजीवाद का सबसे उत्कृष्ट उदाहरण, उसमें भी उस ब्राजील से भी ज्यादा लोग सरकारी नौकरी करते हैं। और हम, मुझे तो ये लगता है कि हमारे यहाँ ये सुनिश्चित तरीके से किया गया कि धीरे धीरे सरकार की सेवाएं बंद करते चले जाओ, जैसी जैसी सेवाओं में लोग कम होते चले जाएंगे, अपनी अपनी आप सेवाओं की गुणवत्ता खत्म होती चली जाएगी। अगर सेवा की गुणवत्ताएं खत्म होती चली जाएंगी तो उस पर लोगों की आशा और विश्वास कम होता चला जाएगा, और आशा और विश्वास जब कम होता चला जाएगा तो आप धीरे धीरे प्राइवेट क्षेत्र का उदाहरण उनके सामने रखकर उसको पेश करोगे, और शून्य में फिर जो भी आपको अंधेरे में कोई एक दिया भी दिखता है तो वो दिया ही आपको सूर्य के समान दिखता है। तो सूर्य को बुझाकर जब अंधेरे में आप प्राइवेट सेक्टर का दिया दिखाओगे तो अपने आप से आपके लोगों के अंदर में भी एक आकर्षण उसके लिए बढ़ेगा। तो ये जो सरकार को उसके कर्मचारियों को कम करके कमजोर किया गया, उसकी सर्विसेज की क्वालिटी घटाई गई है, मेरे हिसाब से तो एक सुनिश्चित तरीके से सरकार ने जो उसकी मूल नीति रही है कि सरकार की जगह और लोगों की जगह ये कुछ लोगों की अर्थव्यवस्था बन जाए, ये भी उसके तरफ एक कदम था।
संदीप जी, इधर हाल में तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए। आपने जैसे राजस्थान का जिक्र किया, आपने सबसे बढ़िया हेल्थ पॉलिसी दी, आपने छत्तीसगढ़ में किसान कर्ज माफी की बात की, मध्य प्रदेश में भी आपने तमाम घोषणाएं की, बावजूद इसके जनता आपके बातों पर नहीं आई। क्या वजह है कि आप जनता तक अपनी बात पहुंचा नहीं पा रहे हैं, या जनता को आपकी बात पर भरोसा नहीं है?
नहीं, देखिए, एक तो यह है कि इन तीनों राज्यों में मैं तो थोड़ा बहुत अपने अनुभव से भी कह सकता हूं, क्योंकि मध्य प्रदेश में हम लोग थे, जो आपकी बात रही कि क्या हम अपनी बातों को, अपने वायदों को, अप-, उनको उस तरीके से लोगों के बीच में नहीं पहुंचाए जिस तरह आवश्यकता थी, इस बात को मैं मानता हूं। प्रचार प्रसार में हमने हमेशा माना है, क्योंकि शायद हम लोग एक पुरानी पार्टी रहे हैं, उस समय हम लोगों को ज़्यादातर लोगों को प्रशिक्षण मिला चुनाव लड़ने में या देश चलाने में कि काम ज़्यादा करते लोग अपने आप उसका एहसास होगा। शायद वो हमारी अभी भी डीएनए में एक वो गलत जीन घूम रहा है, उसको बदलना पड़ेगा। अब ज़्यादा चीखो चिल्लाओ तो उसकी आवश्यकता पड़ती है। आशा करेंगे कि जो बार बार हम लोग चुनाव हारते हैं सिर्फ इस कारण से कि हम अपने संवाद नहीं रख पाते लोगों के बीच में जिस तरह रखने चाहिए, उसमें एक कमी जरूर आएगी। दूसरा ये भी है कि तीनों राज्यों में हम लोगों ने देखा कि जो नए संवाद के तरीके हैं, नई कम्युनिकेशन के तरीके हैं, आखिरी तीन चार दिन में जो मेहनत करने के तरीके हैं, उसमें भी हम लोगों को बदलाव देना पड़ेगा। और इसलिए मैं कह रहा हूं कि शायद ये तीन चुनाव एक तरीके से आप समझें तो क्योंकि चुनावी रणनीति में हमको लगा कि हम कहीं ना कहीं कमजोर हुए, उनसे सीखकर आप देखिएगा कि अगले दो एक महीने में आप खुद ही तीन महीने बाद मुझसे कहेंगे संदीप जी आप लोगों ने सीखा जरूर था। दोनों पर आएगा। देखिए, अगर आप रकबा माने तो जितना रकबा अभी है वो तो रहेगा ही, लेकिन अगर प्रति व्यक्ति देखें तो वो उसमें तो कमी आएगी ना। आप सामान्य देखिए, आज अगर माना जाए तो अच्छे से अच्छी अगर आप खेती कर लेते हैं तो आप 25 से तीस हजार रुपया प्रति एकड़ कमा पाते हैं। मतलब मैं प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ, इससे ज्यादा बेहतर आप ये पंजाब के आंकड़े में दे रहा हूँ, 40 मान लीजिए, 45 मान लीजिए। सामान्यतः आज माना जा रहा है कि मुश्किल से एक हेक्टेयर से कम का आप एवरेज किसान रह गया, दो या दो ढाई एकड़ का रह गया है, तो बहुत मेहनत करके भी वो साठ सत्तर हजार रुपया एक परिवार पा रहा है। उसमें एज it is जो काश्तकार है वो अगर उस, उसकी बीबी या कोई है तो दो वो हो गए, एक आध दो बच्चे हो गए, तीन चार और ऐसे निर्भित थे, ऐसे भी एक एक दो दो और बाहर से आ जाएं तो प्रति व्यक्ति जितना पैसा वो निकाल पा रहे हैं उसमें तो गिरावट होगी होगी। लेकिन उसके साथ क्या होगा कि फिर जब आगे जमीनों का बंटवारा होगा, अभी एक चीज थी जो सब लोग जानेंगे, आप में से कई लोग ग्रामीण क्षेत्र से आए होंगे, कि अगर एक लड़का निकल गया या एक लड़की निकल गई तो बाकी दो कम से कम जो बचे तीन चार एकड़ जमीन है उस पर एक दो ही कर लेते थे, एक शहर चला जाता था। तो फिर भी क्या होता था, दो ढाई एकड़ तीन एकड़ अगर मेरे पास बच जाए तो मेरी सामान्य जिंदगी चल जाती थी, खाने को होता था, कम से कम सड़क पर मैं नहीं आता था। अब वो मेरा भाई या वो मेरी बहन भी अगर लौट आएंगे, उसकी अपेक्षाएं अलग हैं, वो शहर से निकल कर आया है, उसने दूसरी जिंदगी देखी है, उसको हम कैसे संभालेंगे? वो संभालना भी होगा। मुझे लगता है इसमें केवल रोजगार के स्तर पर नहीं, आर्थिक स्तर पर नहीं, पर सामाजिक दिक्कतें भी आएंगी।